जब मीठा खाने का हो मन और मेहनत करनी हो कम तब आप बनाएए ओणिसा की फेमस मिठाई जो बनती है सूजी से इसमें हमें मावा की जुरत नहीं पड़ती है और बहुत ही कम इंगिडियेंट्स यूस होके ये वाली मिठाई बनके तयार हो जाती है बिल्कुल मुँ में घुल जो बहुत ज्यादा डेलिशेज होती है और कम मेहनत में बनके तयार होती है है कविता मेरी चैनल पे आपका बहुत स्वागत है अधर आज के मेरी एक चमच डेसी घी लिया है और इसको इस तरह से हम फिला लेंगे अब मैं इसमें डाल रही हूं आदा कप बारिक सूजी लाकां के पास मोटी है तो इसको फिक्षी में चलाके बारिक कर लीजिए और बस इसमें हम इस तरह से डालेंगे और इसको हम मेडियम फ्लेम पे लगाता चलाते हैं इसका हम कुब कलर चेंज नहीं करना है बस इस सूजी का कच्छा पंदूर करना है और इसको हमें चार से पांच मिनट तक लोटू मीडियम फ्लेम पे लगता चलाते हुए इस तरह से इसको भून लेना है तो ये देखे इसको लगता चलाते हुए पांच मिनट हो गई है अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक लास दूद जी हाँ इसमें हम आज कोई मावा यूस नहीं करेंगे बस मैंने यहाँ पे एक लास दूद लिया है और एक चमच मैंने इसमें की डाला है और बस अब हम इसको लगतार चलाते रहेंगे low to medium flame पे और ये दीरे दीरे जो दूद है वो absorb होने लग जाएगा ये देखे सूजी में और ये दीरे दीरे हमारा जो mixture है वो tight होता चला जाएगा बस यहाँ पे आपको इसे लगतार चलाते जाना है नहीं तो ये चल जाता है तो बस यहाँ पे मैं इसको लगतार चला रही हूँ और ये दीरे दीरे हमारा ये tight होता चा रहा है और ये हमें तब तक चलाना है जब कि पूरा एक ये डोकना बन जाई याने की पैन को ये अच्छे से छोड़ने ना लग जाए तो ये देखने आप कितना टाइट हो चुका है तो बस इसको हम एक से दो मिनिट और चलाएंगे तो ये देखिए कितना बढ़िया ये बिल्कुल टाइट हो चुका है और पैन को भी इसने अच्छे से छोड़ दिया है इस कंडिशन में मैं इसको नीचे उतार लूँगी और इसको हम एक कंटेनर में शिफ्ट कर लेंगे तो ये इसको हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे तो जब तक ये ठंडा हो रहा है आप चाहें इसको फैन के नीचे भी रख सकते हैं और तब तक हम यहापे शुगर सिरप तयार करेंगे तो इसके लिए मैंने यहां पर एक कप चीनी ली है और एक कप ही मैं पानी ले रही हूँ मुझको यहां पर कोई चाश्णी नई बनानी है बस हमको एक मीठा सा पानी तयार करना है ताकि हम अपनी उसमें मीठा ही डिप करके छोड़ सकें जिस तरह से हम गुलाब जामुन के लिए तयार करते हैं शुगर सिरब बस वैसे हमें यहां पर भी तयार करना है तो बस यहां पर हम गैस की जो फ्लेम है मीडियम से हाई रखेंगे और इसको हम तब तक चलाएंगे जब तक कि जो हमारी चीनी है वो अच्छे से पानी में घुल ना जाए तो यह देख रहे हैं आप लगता चलाते हुए हमारी चीनी लगबग घुल चुकी है और अब इसमें में ढाल रही हूं थोड़ा समय इसमें एलाईजी पाऊड़ perspective यह एज्य और आपको इसमें अच्छा सा कलड़ यह तो आशम जोड़ा सा फूड कलर भी आप इस दिमाल कर सकते तो मैंने यहां पर केसरी रंग का थोड़ा सब आ चुका ही आचिक and इंज अच्छे से चिपचे पाहट पन इसमें आच चुका है तो अब इसे नीचे उतार लेंगे और अब हम चलते हैं इस मिक्स्चर में तो अब इसमें मैं कुछ इड़ कर रही हूं जैसे कि मैं इसमें 1 फूर्थ टी स्पून डाल रही हूं बेकिंग सोडा यानि की बहुत ही कम डा है और जब हम इसको अच्छे से पेड़े बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे यह बनता है फिर इसे फटने भी नहीं देता है तो इसमें बस अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीजों को हमें हाथों से मदद से इस तरह से गूत लेना है जैसे हम आटा मलते हैं तो बस इस तरह ऐसे सारी चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे और बस हमारा अच्छे से मिल चुक है अब इसमें मैड कर रही हूं थोड़ा सा दूद याने कि यहां पे मैंने चार चमच जो बड़ा वाला होता है ना चार बड़े चमच दूद लिया है और इसमें हम थोड़ा सा तो यहां पर हमें 5-6 मिनट तक अच्छे से आटे को मलेना है ताकि जब हम इसके लोईयां बनाए तो बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी बने थोड़ा सम घी लगा लेंगे और इस तरह से हम अच्छे से इसको मलेंगे तो यह देखिए यह हमारा आटा बहुत ही बढ़ी असे तो मैंने हाथों में थोड़ा से घी लगा लिया है और बस अब हम इसको इस तरह से लोईयां बनाएंगे तो आप चाहें मोटी पत्ली मीडियम साइज की जो आप शेप देना चाहते हैं दे सकते हैं अलकत साम इसको प्रेस करेंगे तो यह देख रहे हैं तो इस स्टेश में मैदा के मैदा मäसे 笑 कि कमी उपनानी है यृत और उस समय सरे से लेते हैं तो इसमी उसंदेना चाहेंगे तो आपको परिशान होने कंश मेरे हां कली तो एक जब कुल और भी श들이 कुल हो जाएंगे इस. इसो और बस अब हम क्या करेंगे आपको जो भी यिसमें देनी हो आ यानि की मोटर बनानी है, पतले बनाने है, तो यह आपके पर निर्भर है, तो बस अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सारी जो लोईया है, इवनली हम काट लेंगे, यह देखे, और बस इसको हम अच्छे से हाथों में इस तरह से गुल-गुल गुमाएंगे, और हलका से इसको हम ब्रैस करेंगे, तो अब हमारे इसमें बिल्कुल भी क्रैक नहीं आ रहे हैं, तो यह लीजे, तयार है हमारे, और यहाँ पर मैंने सारी बना के तयार कर ली है, तो अब चलते हैं, नेक्स टेश पर, कैस पर हम पैनकेंगे, और अच्छे से गर्म कर लेंगे, जब और से आप गर्म कर लीजे, फिर आप इसको लो कर लीजे, तब आप इसमें छोड़िये, और बस जब यह अपने आप उपर आ जाना, तब आप इसको पलट लीजे, तो यह देखे, बहुत ही बड़िये से यह सिख चुके हैं, और इस तरह से हम पलट लेंगे, अब यहाँ पे ह हमें एक बात का ध्यान रखना है, कि जब आप इसको शुगर सिरफ में डाले ना, तो यह खलकी सी गरम होनी चाहिए, तो मेरी ठंडी हो गई थी, मैंने इसको अपने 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 फूल के जैसे गुलाब जाते हैं, तो साइस भी फर्क पड़ता है, इसम बड़ा ह हो जाता है, तो देखे हमारे हाँ पर भी यह हाल हुआ है, इसको इस तरह से हम पलट लेंगे, तो जब भी आप यह मिठाई बनाए, तो हलकी सी जो हमारा ही शुगर सिरफ पे इसको हम गरम कर लेंगे, और यह हमारा दूसरा बैश भी लगवग तयार हो गया है, तो यह वाल और इसी तरह से हम इसको भी शुगर सिरफ में डालेंगे, जो पहली वाली शुगर सिरफ में है, उसको हम भाड निकाल लेंगे, तो कि अच्छे से जाच चुका है, यह देखे, कितना बढ़ी अलग रहा है, मूह में पानी आ रहा है न, देखते वे तो बस इसको हम निकाल और इसको सर्विंट प्रोसेस पर चलेंगे, तो यह लीजिए हमारी उरी सहकी मज़िदार, फेमस रस्परी तयार है, जीहा नाम की तरह यह गलाब जमून की तरह रस से भरी हुए हमारी मिठाई है, और योडिसा में बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाती है, तो इसको आप बनाईए घर में जॉए कीजिए, बहुत ही कम इंगिडियन्स पे बनने वाली हमारी मिठाई तयार है, ना मावे की जरूरत है, ना बहुत ज्यादा समान की जरूरत है, और टेस्ट तो इसके क्या कहिए, तो फ्रेंट्स अगर आपको आज की मेरे रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आयो, तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शियर कीजिए, और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलिए, और ये जो साथ में बैल बने हुए इसको आप जरूर क्लिक कीजिए, क्योंकि मेरी जब भी वीडियो आईगी आपको ये तुरंत इसकी नोटि कि झासी टीजियो ओपको आपको आपको ले सो अबटाए करना वीछ और मेरी अपको आपको एंपको आपको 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 आपको